अटल टनाल जिसे रोहताक टुनल भी कहा जाता है बारत के हिमाचल प्रदेश में लेह मनाले राजमार्व पर हिमालाई के पुर्वी बेर पंचाब स्रेणी में रोहताक के दर्गे निर्मित एक राजमाक शुरंग है नौ किलमेटर की लंबाई में ये दुनिया में दसदार फिट से उपर सबसे लंबी सुरंगे और उसका नाम पुर्व प्रदान मतरी अटल बिहारी बाजबाई के नाम पर रखा गया है नमस्ति दुनिया मेरा नाम जैस पोरिया है और आज मैं आप को अटल टरनर के बारे में कुछ सुनी कुछ जन सुनी इसी साथ बाते बताने वाला हूँ जिसे आपने शायदी सुनी होगी तो जल्दी से जुड़ जाए हमारे इस सफर में और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लेज सब्सक्राइब आवर चैनल चलिए शरू करते हैं पहले नमबर पर है सुरंग का निर्माण प्रदान मंत्री नेहरू ने 1960 में स्थानिय लोगों के साथ रोहताक दर के लिए एक रसी के रास्ते पर चर्चा की लगबग 49 साल बाद जब अटल बिहारी बाजपाई पधान मंत्री बने स्थानिय लोगों ने उनके बच्पन के दोस अर्जुन गोपाल से उन्हें रोताक सुरंग के बारे में बात करने का सुजाओ दिया कोपाल और दो साती शेरिंग दरज्जे और अभई चन दिल्ली चले गए एक साल की चर्चा के बाद पुर्व प्रतान मंत्री अटल बिहारी बाजपाई ने तिन जून 2000 को रोहत तक सुरंग का निर्मान का निर्मान का निर्मान लिया था सुरंग के आधार सिला 26 में 2002 को रखी गई थी बाजपाई ने जून 2002 में लोहाद कई और गोश्ना के कि रोहत तक सुरंग का निर्मान किया जाएगा दूसरे नंबर पर है दूरी कम करना सुरंग ने मनाली और ले के बीच की दूरी 46 किलोमेटर तक कम कर दी और सड़क औरोध्या हीम सखलन के खत्रे के बिना यात्रा की समय को 4-5 गंटे तक कम कर दिया सुरंग की उप्योगिता इस प्रकार बेतर हो सकती है मनाली से रोहत तक के उत्तर की ओर और कैलांग से दक्षिन के ओर जाने वाले 117 किलोमेटर की दूरी को आम तोर पर वहनों द्वारा लगपक 5 से 6 गंटे के कवर किया जाता है और पहाड़ी मार पर घंटों तक त्राफिक जमा होता था वही यादर आप बहुत आसान हो गई क्योंकि सुरंग के दक्षिन पोटल में मनाली से 24 किलोमेटर की दूरी जो 50 मीटर की है सुरंग में मात्यम से लगपक 15 मीटर में कवर किया जाता है और वो भी त्राफिक जाम के बिना तीसरे नंबर पर है सुरंग कहां स्टीते अटल सुरंग भारत के हिमाचल प्रदेश में लेह मनाली राजमाग पर हिमालाई की पुर्वे पीर पंजाब स्रेणी में रोहात तक के पास दहत निर्मित एक राजमाग सुरंग है सुरंग 31 मीटर की उचाई पर है जबकि रोहात तक दरा 3938 मीटर की उचाई पर है चौथे नंबर परे सुरंग का शेत्र क्या है 9 किलोमेटर की लंबाई में ये दुनिया में 10,000 फीट में सबसे उपर लंबी सुरंग है ये सुरंग में आपातकलिक संचार के लिए प्रत्यक 150 मीटर पर टेलिफोनिक कनेक्शन प्रत्यक 68 मीटर पर फायर हाइडरिक मेकेनिजम प्रत्यक 250 मीटर पर CCTV कैमेरा हर एक किलोमेटर पर एर क्वालेटी मोनिटाइजर जैसे परियाप सुरुक्षा सुविधाई है पांच में नंबर परे सुरंग की किम्मत क्या है 2000 में इस परियुजना का एक्ष्टिमेशन लगबग 500 करोड था और उसे 7 बर्स में पूरा करना था पर इस प्रोजेक को पूरे होते होते लगबग 10 साल और 32 करोड का खर्चा हुआ यानि कि 438 बिलियन यूएस डोलर जो कि पारंफिक मुल्यों से 3 गुना अधिक है चटे नमबर परे किस ने और किस समय सुरंग का उत्खाटन किया सुरंग के प्रवेश मा का उत्खाटन अटल भी हरी बाचपाई ने किया था 25 दिसमब 2019 को रोहत्यक सुरंग का नाम बदल कर अटल सुरंग रखा गया था और सुरंग का उतकाटन 3 अक्टबर 2020 को प्रदान मंद्री नरंधर मोदी द्वारा किया गया था साथवे नमबर परे सुरंग किस ने बनाई मनाली के लह से जोडने वाली अटल सुरंग का निर्मान तब बॉडर रोल और्गेनिजेशन ने किया है ये रोवा फ्लाय टेक्नोलोजी का चरित्र करने वाली पहली सुरंग है जो एंजिनेर को उल्टेस्टर पर काम करने की अन्यमुती देती है दोस्तो ये थी अटल टर्नल के बारे में हमारी साथ जानकरिया उम्मित करता हुआ आपको पसंद आई होगी अगर आपको इन में से कुछ भी जानने को मिलाए तो प्लेज ब्लैशिंग ओन आवर वीडियो विट लाइक शेर और सब्सक्राइब तिल देट आओ जो खुसरे जो टाटा बाई बाई मिलते हैं बहुत चल अगले वीडियो में थैंक यू फो वाचिंग